ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। सबसे पहले आप सभी से मैं माफ़ी चाहता हूँ, कल मैंने यही वीडियो बनाई थी और छोटी सी गलती मैंने कर दी थी, तो उसी को सुधार रहा हूँ। वीडियो मैंने डिलीट कर दी है, कल ही डिलीट कर दी है, आज इस गलती को सुधार रहा हूँ। बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। अगर आपकी कोई भी karj ki samasya है, चाहे आप किसी का पैसा बाकी है नहीं दे पा रहे, या फिर आपका कोई पैसा बाकी है वापस नहीं कर रहा है, ये उपाय करिएगा। और आपकी कोई भी मनोकामना है जो पूरी नहीं हो रही, बहुत कोशिश कर लिया लेकिन नहीं पूरी हो पा रही है, एक बार इस उपाय को करिएगा। पूज्य गुरु जी के ही जो भी उन्होंने कहा है सुन करके आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। देखिए, आपको लेना है क्या, लाल चंदन लेना है। क्या लेना है, लाल चंदन, ठीक है। इस तरीके से होता है लाल चंदन। आप चाहें तो लकड़ी के फॉर्म में ले लें और उसको अच्छे तरीके से घिस लें और आपको एक आ, कह सकते हैं लेयर मिल जाएगी, आपको एक पेस्ट मिल जाएगा लाल चंदन का। अगर लाल चंदन आपको नहीं मिलता है तो आप पाउडर भी ले सकते हैं। बहुत सारे लोग कल comment कर रहे थे कि हमें ओरिजिनल तो नहीं मिलेगा तो कैसे क्या करें। देखिए, कोई भी चीज़ आज के टाइम पे ओरिजिनल नहीं है। आप जो सब्जी खा रहे हैं क्या वो ओरिजिनल है? नहीं है। वो भी बहुत सारे लोग इंजेक्शन वगैरह लगा के सुई लगा सब्जी उगा देते हैं, ठीक है, तो वो भी ओरिजिनल नहीं है। तो ये भी आपको कोई कह नहीं सकता कि ओरिजिनल है या फिर नहीं है। आप अपने मन से सच्ची श्रद्धा से करिएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। आपको लेना है लाल चंदन और अब सारा उपाय यहीं से शुरू होता है। ध्यान से सुनिएगा जो बताने की कोशिश कर रहा हूँ। आपको लेना है एक बेलपत्री। कितनी? एक बेलपत्री आपको लेनी है। और बेलपत्री में ये जो नीचे के दोनों आपको पत्ते दिख रहे हैं, दो पत्ते, इन दोनों पत्तों पे पूरा पूरा आपको लाल चंदन लगा देना है, ठीक है। पूरे पूरे पत्ते पे आपको लाल चंदन इस तरीके से लगा देना है, ठीक है। अब बचा हमारा एक पत्ता। अब ये जो एक पत्ता आपके सामने बचा है ना, इस एक पत्ते पे आपको लगाना है घी, ठीक है। वो जो घी होना चाहिए वो गाय का घी होना चाहिए, इस बात का भी विशेष ध्यान रखिएगा, ठीक है। यानी कि ये आपको लेना है लाल चंदन और यहाँ पर लगाना है आपको देसी घी, ठीक है। अब आपको जाना है भोले बाबा के मंदिर में, ठीक है। जो आपने बेलपत्री में नीचे वाले साइड में लगाया है चंदन, लाल चंदन, और जो ऊपर वाले साइड में लगाया है आपने घी, उसी बेलपत्री को आपको यहाँ पर लेना है और कुछ इस तरीके से चढ़ाना है। देखो, ये जो राइट साइड वाला भाग होता है ना, ये होता है भगवान श्री गणेश का, ठीक है। जो लेफ्ट साइड वाला भाग होता है ये होता है भगवान श्री कार्तिकेय का और अन्य लोगों का। लेकिन ये जो बीच वाला पोर्शन आपको दिख रहा होगा यहाँ पर, बीच वाला, ये वाला, ये होता है माता अशोक सुंदरी का स्थान होता है, जो कि भोले बाबा की सबसे छोटी पुत्री होती है, ठीक है। यहीं पर आपको चढ़ाना है बेलपत्री। कैसे चढ़ाना है ध्यान से सुनिएगा। देखो, थोड़ा सा मैं इसकी साइज को छोटा कर ले रहा हूँ। जो बेलपत्री आपको चढ़ानी है इस तरीके से कुछ बड़ा वाला जो पोर्शन होगा घी वाला यहाँ पर होगा, और जो बाकी के दोनों भाग होंगे वो इस तरीके से आपको चढ़ाने हैं। मैं थोड़ा बड़ा बना दे रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। देखो, यहाँ पर लगा हुआ है क्या, यहाँ पर आपके सामने लगा हुआ है घी, ये वाले जो पोर्शन है ऊपर वाला, यहाँ पर लगा हुआ है घी, और ये जो नीचे वाला पोर्शन आपके सामने दिख रहा है यहाँ पर लाल चंदन लगा हुआ है। इस तरीके से आपको जो भी आपकी मनोकामना है, चाहे वो कर्ज को लेकर के हो, चाहे कोई भी समस्या को लेकर के हो, चाहे आपकी कोई मनोकामना हो, इस तरीके से आपको चढ़ा देना है। मैंने यहीं पर कल की वीडियो में गलती की थी, आपको थोड़ा सा गलत बता दिया था चढ़ाने वाला।
तो यहीं पर मैं सुधार कर रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब आप बात करते हैं कि कब कब इसको करना है, इस उपाय को कब करना है। देखो, कम से कम दो सोमवार, ध्यान से समझिएगा, कम से कम दो सोमवार या, या तो आपको दो प्रदोष, या दो सोमवार या तो दो प्रदोष इस उपाय को आपको करना है कम से कम। वरना आप चाहें तो पांच सोमवार कर सकते हैं या फिर पांच प्रदोष कर सकते हैं, लेकिन कम से कम दो सोमवार या फिर दो प्रदोष करना है। समय की बात करते हैं, कभी भी सोमवार के दिन आप अच्छे से स्वच्छ हो करके नहा धो करके जाएं और चढ़ा दें। प्रदोष काल में चढ़ाना चाहें तो प्रदोष काल में भी चढ़ा सकते हैं, लेकिन सोमवार के दिन या फिर प्रदोष के दिन ही इस उपाय को करना है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। और मैंने जो गलती की थी मैंने सुधारा है उस गलती को, मैंने वो वीडियो डिलीट की है, फिर से इस वीडियो को बना रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ आप लोग मुझे माफ़ ज़रूर कर देंगे। आवाज़ मेरी पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। कुछ भी पूछना हो आपको नीचे comment में ज़रूर पूछा करिए। और हाँ, एक बात और, अगर आपको कुछ पूछना ना पूछना ना रहा करे तो कम से कम आप नीचे comment में ओम नमः शिवाय, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ये लिख ज़रूर दिया करिए। कम से कम इसी बहाने आप भोले बाबा का एक बार नाम ले लेंगे और अपने हाथों से लिख भी ज़रूर देंगे। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।